Hello students, this is our science class and we are starting a new chapter that is soil and crops. Soil, what is soil? मिट्टी। crops क्या है? उसमें उगने वाली फसलें, जो फसल उगाते हैं हम। The upper part, the upper layer of earth surface is called soil. ये soil की डेफिनेशन है कि अगर हमसे कोई भी पूछे कि soil क्या है, मिट्टी क्या है, हम कैसे बताएंगे कि जो ज़मीन में अर्थ का जो सबसे ऊपर का पार्ट है, सबसे ऊपर की जो लेयर है, उसको क्या कहते हैं? soil कहते हैं। The plants grow in soil. Plants कहाँ उगते हैं? मिट्टी में उगते हैं। We grow vegetables, fruits and other plants in the soil. और हम उगाते हैं वेजिटेबल्स, फ्रूट्स एंड दूसरे प्लांट्स मिट्टी में ही उगाते हैं। The plants take up, आप देखते ही हो, आप अपने घर के अंदर फर्श लगा रखे हैं, पत्थर लगा रखे हैं, वहाँ तो कोई प्लांट नहीं उगा सकते ना। क्यों? क्योंकि हम सिर्फ soil में उगा सकते हैं। The plants take up water. Plants क्या करते हैं? पानी लेते हैं एंड मिनरल साल्ट लेते हैं फ्रॉम the soil. वो अपनी जड़ों से, उनकी जड़ें मिट्टी में ही होती है प्लांट्स की, चाहे वो छोटा सा प्लांट हो चाहे बड़ा पेड़ हो, कुछ भी हो, उसकी जड़ें कहाँ होती है? हमेशा soil में होती है। तो वहाँ से वो अपना पानी लेते हैं। और अगर हम भी किसी पौधे को पानी देते हैं तो हम उसके पत्तों पे तो पानी नहीं डालते ना, उसके जहाँ पे उसकी जड़ें हैं ज़मीन में पानी डालते हैं हम, और वहाँ से प्लांट अपने आप ले लेता है। Good soil produce healthy plants. अगर मिट्टी अच्छी है तो प्लांट्स भी अच्छे होंगे वहाँ पे। Human beings and all types of animal depend directly और इनडायरेक्टली ऑन प्लांट्स। जो भी ह्यूमन बींग्स होते हैं, इंसान, इंसान और सारे एनिमल्स, जितने भी एनिमल्स हैं अर्थ पे, वो सारे प्लांट पे डायरेक्टली मतलब सीधा या तो प्लांट से खाना लेते हैं, ऑक्सीजन तो सब लेते ही लेते हैं, या फिर इनडायरेक्टली मतलब हम जैसे चूहा खाते हैं तो चूहा तो प्लांट की चीज़ें खाएगा, तो हमें अगर वो प्लांट ही नहीं हुआ तो चूहा भी मर जाएगा, चूहा मर गया तो हमें भी खाना नहीं मिलेगा जो चूहा खाते हैं उनको। तो हम डायरेक्टली और इनडायरेक्टली प्लांट्स पे डिपेंड करते हैं। So soil is essential for life. इसलिए soil है, जो मिट्टी है, वो लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी है। लेयर्स ऑफ soil, soil के लेयर्स के बारे में पढ़ते हैं। Soil is formed by breaking up of rocks. कैसे बनती है soil? चट्टानों के टूटने से बनती है। Most of soil contain coarse particles of gravel, sand particles, clay, moisture, humus. मिट्टी में ये सब चीज़ें होती हैं, इनके पार्टिकल्स होते हैं, किस किस के? ग्रेवल पत्थर हो गए, सैंड पार्टिकल्स मिट्टी, क्ले थोड़ी अलग टाइप की मिट्टी, मॉइस्चर उसमें थोड़ा बहुत पानी भी होता है, नमी होती है। ह्यूमस, ह्यूमस क्या होता है? Humus is made up of rotten leaves and decayed bodies of animals and plants. कोई एनिमल मर गया, कोई छोटा सा कीड़ा मर गया, तो उसका क्या करते हैं? वो मिट्टी में ही मिल जाता है वापस।
ऐसे ही जो प्लांट्स के लीव्स गिरते रहते हैं वो क्या कहाँ जाते हैं, उनको कोई जलाता तो नहीं है। हमारे घर में तो हम इकट्ठा करके जला देंगे, अगर ऐसे ही कहीं भी प्लांट है उसके नीचे लीव्स गिरते रहते हैं या वहाँ पे कोई एनिमल मर गया तो वो सब क्या करते हैं, मिट्टी में ही मिलते रहते हैं गल गल के, और उनसे जो मिट्टी में मिक्स होते हैं वो उस मिट्टी को जिसमें वो मिक्स हैं, गल सड़ के जब मिक्स हो जाते हैं उसे ह्यूमस बोलते हैं। और ह्यूमस बहुत अच्छी मिट्टी होती है, वहाँ प्लांट्स बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। The soil is made up of many layer, बहुत सारी लेयर्स होती हैं soil की, अलग अलग कलर की होती हैं। Most of soil have three main layers, soil की तीन मेन लेयर मानी जाती है। First is top soil, top layer. देखिए टॉप लेयर क्या है, द अपर मोस्ट, टॉप है तो मतलब सबसे ऊपर की हो गई। द अपर मोस्ट सबसे ऊपर की layer of soil is called top layer, उसे टॉप लेयर कहते हैं। It is only a few inches thick, बहुत मोटी, ज़्यादा मोटी नहीं होती ये। And is dark in colour, और डार्क कलर की होती है। It is mainly made up of loam, loam है जिसमें सैंड और क्ले टाइप की मिट्टी होती है और ह्यूमस होता है इसमें। Most of the plants grow in this layer, और जो प्लांट्स है वो इसी लेयर में उगते हैं। फिर टॉप लेयर के नीचे वाली जो होगी उसका नाम है सब soil. सब soil क्या है, the soil below the top layer is called sub soil. जो टॉप लेयर के जो इसके नीचे की लेयर है उसको कहेंगे sub soil. It consist of broken pieces, ये टूटे हुए जो पीस हैं रॉक के, उसमें ये पार्ट होते हैं चट्टानों के, मतलब पत्थर होते हैं उसमें, और ये बहुत कठोर होती है। It is light in colour, colour में लाइट होती है। It its colour is generally grey और रेड, या तो इसका कलर ग्रे होता है या रेड होता है। Only trees and a few plants have roots long enough to reach the subsoil. कुछ पेड़ों की जड़ें होती हैं जो इस लेयर तक पहुंचती हैं। ये देखिए जैसे ये दिखा रखी है, ये दिखा रखी है, ये कौन सी लेयर है जो हमने टॉप लेयर पढ़ी है, ये डार्क कलर की है और इसमें ही हम प्लांट्स उगाते हैं। फिर ये है रेड कलर की पढ़ी हमने सब soil, ये सब soil है और यहाँ पे कुछ प्लांट्स की जड़ें यहाँ तक पहुँचती हैं, ठीक है। उसके बाद आती है बेडरॉक। बेडरॉक में ये देखिए यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है डायग्राम में बड़े बड़े पत्थर ही दिखाई दे रहे हैं बस। Next is bedrock. If you dig deep enough to bottom of subsoil, अगर आप सब soil के भी नीचे तक खोद लेते हो, you get soil which is harder than subsoil. ये सब soil से भी ज़्यादा कठोर होती है। This layer is called bedrock, इसको बेडरॉक बोलते हैं। It is made up of parent rock, मतलब जिस चट्टान से वो मिट्टी बनी है, मतलब हमने अभी पढ़ा चट्टानें टूट टूट कर मिट्टी बनती है तो वहाँ पे चट्टानें होती हैं। The upper part of rocks are soft, जो ऊपर का पार्ट है वो सॉफ्ट होता है, पोरस होता है, मतलब छोटे छोटे होल होते हैं इसमें। While the lower part are hard and non porous, और जो उसका नीचे का पार्ट है वो और भी ज़्यादा कठोर होता है, ठीक है। आपको यहाँ तक आज चैप्टर रीड करना है।